नमस्कार फ्रेंड्स, मेरा नाम babloo वर्मा, Paper Hacker में आपका स्वागत है। तो फ्रेंड्स आज जो देखने वाले हैं वो हमारा रहने वाला है इन्वायरमेंट का पार्ट नंबर कौन सा भी ग्यारहवां पार्ट नंबर है, ठीक है। कौन सा है पार्ट नंबर? जो पार्ट नंबर हो जाता है भाई, पार्ट ये हो जाता है अपना ग्यारहवां, ठीक है। पार्ट हो जाता है भाई ग्यारहवां, ठीक है। और इससे पहले जो हमने दे रखे हैं पार्ट दस, अगर आपने नहीं देखे हैं तो डिस्क्रिप्शन में दे रखा है प्लेलिस्ट का लिंक, या फिर चैनल के अंदर प्लेलिस्ट के अंदर जाएगा, या हमारी साइट पर जा सकते हो W W W paper hacker dot in. तो वहां पर आपको बिल्कुल इजीली मिल जाएगी प्लेलिस्ट, आराम से सारे के सारे पार्ट्स आप देख सकते हो, ठीक है। तो आज हम देखने वाले हैं यूनिट नंबर जो ग्यारह है, इससे स्टार्ट हमारा होने वाला है यूनिट सॉरी पार्ट नंबर जो ग्यारह है उससे स्टार्ट जो होने वाली है वो होने वाली है यूनिट नंबर थर्ड, क्योंकि यूनिट नंबर सेकंड हमने कवर कर ली। अब हम क्या देखेंगे, अब हम देखेंगे यूनिट नंबर थर्ड की ओर, ठीक है। तो बात करते हैं इसमें क्या-क्या देखने को मिलता है यूनिट नंबर थर्ड में। इसमें क्या देखने को मिलेगा, पर्यावरण प्रदूषण से संबंधित क्वेश्चन देखने को मिलेंगे, जिसमें प्रदूषण, उसकी परिभाषा, प्रकार, विभिन्न प्रकार के मुख्य मुख्य प्रदूषण होंगे उनके बारे में देखेंगे, जैसे वायु, जल, मृदा, ध्वनि, तापीय रेडियोधर्मिता, प्रदूषण की भौतिक, रासायनिक तथा जैविक वातावरणीय कारकों का प्रभाव यहां पर हम क्या करने हैं, देखने वाले हैं, ठीक है। इनसे रिलेटेड आपको क्वेश्चन देखने को मिलने वाले हैं। और बा हो जाता है, ठीक है, इसमें देखने को मिलेंगे अपशिष्ट, जैसे अवशिष्टों का वर्गीकरण आपको यहाँ पर क्वेश्चन देखने को मिलेंगे इससे रिलेटेड, और अवशिष्टों के स्रोत एवं वातावरण पर इनका प्रभाव जो होगा उससे संबंधित क्वेश्चन देखने को यहाँ पर मिलने वाले हैं, ठीक है। तो बढ़ते हैं फटाफट क्वेश्चनों की ओर। फर्स्ट क्वेश्चन आपके सामने आ चुका है, आने वाला है। तब तक क्या करना है, वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को क्या करना है, सब्सक्राइब दबाकर ठोकना है, ठीक है। तो आगे बढ़ते हैं क्वेश्चनों की ओर। तो पहला क्वेश्चन आपके सामने इस प्रकार से आ जाता है। तो फर्स्ट क्वेश्चन का आंसर देना है, क्या रहने वाला है। देखा है, जब कोयला हवा में जलता है तो क्या होता है। अरे ये तो मिटा ही रखे हैं, रुकिएगा भाई। हाँ तो फर्स्ट क्वेश्चन आपके सामने कुछ इस प्रकार से आने वाला है, ठीक है भाई, आ गया। फटाफट देखो, फटाफट इसका आंसर क्या रहने वाला है। देखा है जब रुकिएगा, देखा है जब कोयला हवा में जलता है तो, जब कोयला हवा में जलता है तो क्या होता है वो आपको यहां पर बताना है, ठीक है। तो पहले देखा है कार्बन डाइऑक्साइड बनता है, दूसरा सल्फर डाइऑक्साइड बनता है, तीसरा कार्बन मोनोऑक्साइड बनता है, या फिर हाइड्रोजन गैस बनती है। तो राइट आंसर हमारा क्या रहने वाला है, देखो जब कोयला को हवा में जलाया जाता है तो क्या निकलेगा भाई, क्या निकलने वाला है, तो वह निकलेगा carbon dioxide. Right answer option number रहने वाला है कौन सा भाई, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। नेक्स्ट बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने दे रखा है, भारत में सबसे अधिक प्रदूषण प्रदूषित औद्योगिक जो क्लस्टर है वो क्या है आपको बताना है, ठीक है। औद्योगिक क्लस्टर कौन सा सबसे अधिक प्रदूषित है वह आपको यहां पर बताना है। तो पहला देखिएगा फरीदाबाद या अंकलेश्वर, सूरत या फिर दुर्गापुर। तो कौन सा कलेक्ट जो क्लस्टर है वो सबसे ज्यादा प्रदूषित है, तो राइट आंसर हमारा क्या होगा।
वो कहाँ पर है भाई? ये हो जाता है हरियाणा में। कहाँ पर? हरियाणा में कौन सा है? फरीदपुर जो है वो सबसे ज़्यादा प्रदूषित क्लस्टर है, ठीक है? तो राइट आंसर ऑप्शन नंबर रहने वाला है अपना ए। नेक्स्ट बढ़ते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये वाला, सेकंड वाला, ये हो सकता है हंड्रेड परसेंट आपके एग्ज़ाम में देखने को मिल जाए। नेक्स्ट बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट को देखना है, यहाँ रखा है ऑटोमोबाइल ऑटोमोबाइल द्वारा उत्सर्जित कार्बन मोनोऑक्साइड शरीर के ऊतकों में ऑक्सीजन के परिवहन को रोकता है। ध्यान देना यहाँ पर ऑटोमोबाइल द्वारा क्या निकलता है? ऑटोमोबाइल द्वारा निकलता है कार्बन मोनोऑक्साइड। कौन सा? ऑटोमोबाइल जो हम चलाते हैं उसका क्या निकलता है? कार्बन मोनोऑक्साइड निकलता है, जो शरीर के ऊतकों के ऑक्सीजन के परिवहन को क्या करता है? रोकता है। क्या करता है? हीमोग्लोबिन के साथ एक स्तर यौगिक बनाकर, या फिर कैसे रोकता है ऑक्सीजन के परिवहन के लिए? हीमोग्लोबिन के साथ ऑक्सीजन की प्रक्रिया को बाधित करके, या फिर ऑक्सीजन को कार्बन डाइऑक्साइड में बदलकर, या फिर हीमोग्लोबिन को नष्ट करके। तो राइट आंसर हमारा क्या होगा? तो जो ऑटोमोबाइल होता है उत्सर्जित कार्बन मोनोऑक्साइड शरीर के ऊतकों के ऑक्सीकरण के परिवहन को रोकता है। कैसे? हीमोग्लोबिन के साथ एक स्तर यौगिक बनाकर। तो राइट आंसर ऑप्शन नंबर यहाँ पर ए रहने वाला है। बहुत ही इजी क्वेश्चन था, अच्छा क्वेश्चन रखा है। नेक्स्ट बढ़ते हैं। नेक्स्ट रखा है, ध्वनि प्रदूषण किस कथन के संदर्भ में सही है? जो ध्वनि प्रदूषण है वो किस कथन के संदर्भ में सही है, ये आपको बताना है। पहला रखा है शब्द शोर लैटिन शब्द नाजिया से आता है। जो शोर शब्द है वो लैटिन शब्द नाजिया से आता है, जबकि अर्थ है समुद्री सिकनेस। कौन सा? समुद्री सिकनेस इसका अर्थ है। बिल्कुल सही बात है। नेक्स्ट बढ़ते हैं, यहाँ रखा है शोर का मुख्य स्रोत परिवहन प्रणाली, जिसमें रेल, विमान व वाहन शोर शामिल हैं। ये भी बात सही लग रही है। ध्वनि प्रदूषण को डेसिबल में नापा जाता है, बिल्कुल सही। तीनों की तीनों क्या देखे हैं? सही देखे हैं। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, उपयुक्त सभी। तो ध्वनि प्रदूषण किस कथन के संदर्भ में सही है? शोर लैटिन भाषा में है, किससे आया है? नाजिया से आया है, तथा इसका अर्थ जो होता है समुद्री सिकनेस होता है, ठीक है। Right answer option number D हो जाएगा। नेक्स्ट बढ़ते हैं, फ़सलों पर डीडीटी के छिड़काव से प्रदूषण बढ़ता है। कैसे? मिट्टी व पानी पर, वायु व मृदा पर, फ़सलें एवं हवा पर, या फिर उपयुक्त सभी पर। राइट आंसर क्या होगा? अगर फ़सलों पर हम डीडीटी के छिड़काव को छिड़काव करेंगे तो प्रदूषित बढ़ता है। मिट्टी व पानी पर भी पड़ेगा, वायु व मृदा पर भी पड़ेगा, क्योंकि यार कहाँ कर रहे हैं? फ़सल पर तो मिट्टी पे जाएगा जाएगा, और वहाँ पर जो पानी उपलब्ध होगा उस पर भी जाएगा। वायु में तो होगा ही होगा, मृदा में भी मिलेगा, बिल्कुल सही। फ़सल में और हवा में ये भी होगा। तो राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। ये सारे के सारे क्या होंगे? प्रदूषण होगा इनमें, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। ताजमहल किस प्रकार के प्रदूषण से संबंधित प्रभावित होता है? किस प्रकार के प्रदूषण से अधिक प्रभावित होता है? मैं आपको बताना है, ध्वनि प्रदूषण, वायु प्रदूषण, जल प्रदूषण या फिर इनमें से कोई नहीं। तो राइट आंसर क्या होगा? जो ताजमहल है किस प्रकार के प्रदूषण से अधिकतम प्रभावित होता है? तो वो किससे होता है? वायु प्रदूषण से होता है अधिक प्रभावित। तो राइट आंसर ऑप्शन नंबर हो जाएगा बी। कुछ लोग जल प्रदूषण की ओर जाते होंगे, जल की ओर मत जाना, कहां? वायु प्रदूषण की ओर जाना है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट देखा है, वायु प्रदूषण से उत्पन्न प्रमुख समस्या है। क्या समस्या है आपको बताना है। ग्लोबल वार्मिंग होगा, श्वसन संबंधी समस्याएं होंगी, मृदा अपरदन होगा, इनमें से कोई नहीं। क्या होगा? वायु प्रदूषण से उत्पन्न प्रमुख समस्या क्या होगी? भाई श्वास संबंधी समस्याएं देखने को मिलेंगी। Right answer option number B रहने वाला यहां पर। नेक्स्ट बढ़ते हैं, निम्नलिखित नदियों में सबसे कम प्रदूषित नदी कौन सी है? सबसे कम प्रदूषित की बात कर रहा है, सबसे कम प्रदूषित हो वो नदी कौन सी है? यमुना, गंगा, ब्रह्मपुत्र या फिर दामोदर। राइट आंसर हमारा क्या होगा? तो बात करते हैं सबसे कम प्रदूषित जो नदी है वो कौन सी है? ब्रह्मपुत्र है। अब जब ब्रह्मपुत्र की बात आई है तो हम बिल्कुल इसको देखेंगे। तो ये कहां से निकलती है? हिमालय के मानसरोवर से निकलती, तिब्बत से, ठीक है, तिब्बत के मानसरोवर झील से निकलती है ये। और ये कहां निकलती है? चीन में निकलती है। चीन में ब्रह्मपुत्र को क्या कहते हैं? चीन में ब्रह्मपुत्र को कहते हैं सांगपो। क्या कहते हैं भाई? सांगपो कहते हैं। और जैसे ये भारत में प्रवेश करती है, ठीक है, जो नदी है वो भारत में प्रवेश करती है, ये हम भारत की सीमा बना देते हैं, ठीक है। भारत में जैसे ही प्रवेश प्रवेश करती है तो इसे क्या कहते हैं? इसे कहते हैं ब्रह्मपुत्र। क्या कहते हैं भाई? ब्रह्मपुत्र कहते हैं। और जैसे ही ये सीमा को उलांघती है, मतलब भारत की जो सीमा है उससे हटती है और कहां जाती है? बांग्लादेश में जाती है, तो इसे क्या कहते हैं? तो इसे कहते हैं जमुना। क्या कहते हैं? जमुना। और जैसे ही ये इसमें मिल जाती है, गंगा और यमुना दोनों मिल जाती हैं और एक नदी का निर्माण करती हैं, उसे क्या कहते हैं? मेघना, ठीक है। तो ये सारी की सारी सीक्वेंस आपको याद होना चाहिए। तो यहाँ देखा है निम्नलिखित नदियों में सबसे कम प्रदूषित नदी कौन सी है? तो वो हो जाएगी अपनी Brahmaputra. Right answer option number C हो जाएगा। नेक्स्ट बढ़ते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा ठोस अपशिष्ट नहीं है? ठोस अपशिष्ट कौन सा नहीं है ये आपको बताना है। इसे काटते हैं, ठीक है, आपने देख ही लिया होगा, स्क्रीनशॉट ले लो इसका, स्क्रीनशॉट ले लो, मिटा रहा हूं नहीं तो, ठीक है, अब मिटा रहा हूं। नेक्स्ट देखो, नेक्स्ट यहां पर देखा है अपशिष्ट नहीं है, कौन सा ठोस पदार्थ अपशिष्ट नहीं है? पहला दे रखा है तुम्हारा सीवेज जल, फिर घरेलू अपशिष्ट, फिर अपना दे रखा है वाणिज्यिक अपशिष्ट, या फिर हो जाता है औद्योगिक अपशिष्ट। तो कौन सा अपशिष्ट ठोस नहीं है ये पूछ रखा है, तो वो हो जाता है तुम्हारा सीवेज जल। कौन सा? सीवेज जल। राइट आंसर ऑप्शन नंबर हो जाएगा ए।
नेक्स्ट बढ़ते हैं। यहाँ रखा है निम्नलिखित में से कौन सी ग्रीन हाउस गैस नहीं है? तो ग्रीन हाउस गैस कौन सी नहीं है ये आपको बताना है। पहला देखा है ऑक्सीजन, कार्बन डाइऑक्साइड, क्लोरोफ्लोरोकार्बन या फिर हो जाता है मीथेन। तो कौन सी नहीं है ग्रीन हाउस गैस? तो वो हो जाती है ऑक्सीजन। ऑक्सीजन जो है वो ग्रीन हाउस गैस नहीं है, बाकी क्लोरोफ्लोरोकार्बन, कार्बन डाइऑक्साइड और मीथेन बाकी सारी की सारी क्या होती हैं? ये अपनी ग्रीन हाउस गैसें होती हैं। आगे देखते हैं। नेक्स्ट रखा है भूकंप मापन का पैमाना है। जो भूकंप मापते हैं वो कौन सा पैमाना है आपको बताना है। रेक्टर, नॉटिकल नॉटिकल माइल्स या दे रखा है सेंटीमीटर या मीटर। तो भूकंप मापक का पैमाना कौन सा है ये देखना है आपके लिए, ठीक है। तो यहां पर जो राइट रहने वाला है वो हो जाएगा Richter scale. Right answer option number A रहने वाला है। नेक्स्ट बढ़ते हैं। वेरी इंपॉर्टेंट है रिएक्टर स्केल, और BA में जो मेरी क्लास लेते होंगे उनका बिल्कुल राइट क्या होगा, क्योंकि मैंने जियोग्राफी में सब पढ़ा रखा है ये। आगे देखते हैं, देखा है अम्ल वर्षा का पीएच मान है। जो अम्ल वर्षा है उसका पीएच मान क्या होगा आपको बताना है। सात से अधिक, सात से कम, पांच पॉइंट पांच से अधिक या फिर पांच पॉइंट पांच से बराबर। तो अम्ल वर्षा का पीएच मान कितना होगा भाई? अम्ल वर्षा की यहां पर बात हो रही है, ध्यान से क्वेश्चन को देखना है। अम्ल वर्षा का पीएच मान है, अम्ल वर्षा सात से कम होना चाहिए, ठीक है। राइट आंसर ऑप्शन नंबर भी बी होगा। अम्ल वर्षा का पीएच मान कितना होगा? सात से कम होगा, अम्ल दे रखा है तो ठीक है सात से कम ही होगा। Right answer option number B हो जाएगा। नेक्स्ट रखा है सर्वाधिक भूकंप कहां आते हैं? जो सबसे ज्यादा भूकंप हैं वो कहां आते हैं? जापान, इराक, भारत या फिर इटली। तो सबसे ज्यादा भूकंप आते हैं वो कहां आते हैं? ये भी मैंने BA वाली क्लास में पढ़ा रखा है। अगर BA की क्लास ली होगी जियोग्राफी की तो बिल्कुल आपने कर दिया होगा अब तक। तो सर्वाधिक भूकंप कहां आते हैं? जापान में आते हैं। राइट आंसर ऑप्शन नंबर हो जाएगा ए। और सक्रिय भी यहीं पर दे रखे हैं। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट रखा है ध्वनि प्रदूषण का मुख्य स्रोत है। जो ध्वनि प्रदूषण है उसका मुख्य स्रोत कौन सा है? उद्योग और मशीनें, परिवहन, मनोरंजन की प्रक्रिया प्रणाली, क्रियाकलाप या फिर होता है ये सभी। तो ध्वनि प्रदूषण के मुख्य स्रोत कौन से हैं? ये सभी हो जाता है, क्योंकि उद्योग और मशीनों से भी ध्वनि प्रदूषण होता है, परिवहन से तो होता ही है, हॉर्न वगैरह, मनोरंजन की क्रियाकलाप, डीजे वगैरह, इन सबसे क्या होता है? ध्वनि प्रदूषण होता है। Right answer option number D हो जाएगा। नेक्स्ट बढ़ते हैं। यहां देखा है भूमि संरक्षण एवं भूमि संरक्षण एक प्रक्रिया है जिसमें क्या होता है? भूमि संरक्षण एक प्रक्रिया है। संरक्षण मतलब उसे संरक्षण रखना, इकट्ठा रखना, है ना, मतलब उसे छिड़ना होने देना। तो भूमि संरक्षण एक प्रक्रिया है जिसमें क्या होता है? बंजर भूमि का परिवर्तन उपजाऊ भूमि में, मृदा का वायवीकरण, भूमि अपरदन होता है, या फिर मृदा के क्षय को रोका जा सकता है। राइट आंसर क्या होगा?
तो मैंने बताया क्या है, मृदा भूमि संरक्षण की बात कर रहा है, भूमि को बचाए रखना मतलब मृदा के क्षय को रोका जा सकता है। राइट आंसर ऑप्शन नंबर हो जाएगा डी। किस क्रिया द्वारा? भूमि संरक्षण क्रिया द्वारा। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन। यहां देखा है प्रकाश रासायनिक ऑक्सीकारक कौन सा है? जो प्रकाश रासायनिक ऑक्सीकारक है वो आपको बताना है कौन सा है। पेन है या फिर अपना हो जाता है सल्फोनिक, पारा, सल्फ्यूरिक अम्ल, कौन सा होगा? तो प्रकाश रासायनिक ऑक्सीकरण ऑक्सीकारक कौन सा है? तो वो हो जाता है अपना पेन। इसकी फुल फॉर्म मुझे नहीं मिली है, फुल फॉर्म आप देख लेना, ठीक है, बिल्कुल। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट रखा है ओजोन का सर्वाधिक मात्रा मिलती है। जो ओजोन की सर्वाधिक मात्रा है वो कहां मिलती है? क्वेश्चन रिपीट क्वेश्चन है भाई। देखो ट्रोपोस्फियर में, मेसोस्फीयर में, स्ट्रेटोस्फीयर में या फिर एक्सोस्फीयर में, राइट आंसर क्या होगा? ट्रोपोस्फियर क्षोभमंडल, स्ट्रेटोस्फीयर क्षोभमंडल सप्ताह मंडल, मेजो मेसोस्फीयर मध्यमंडल। तो यहाँ पर ओजोन की सर्वाधिक मात्रा होती है वो कहां देखने को मिलती है भाई? मेजोस मेजो मेसोस्फीयर में, मतलब मध्य मंडल में देखने को हमें मिलती है। राइट आंसर ऑप्शन नंबर भाई बी रहने वाला है। नेक्स्ट देखो, यहां देखा है हमारे लिए सूर्य का कौन सा विकिरण हानिकारक है? कौन सा जो विकिरण है वो हानिकारक होता है? अवरक्त, पराबैंगनी, दृश्य विकिरण या फिर इनमें से कोई नहीं। तो हमारे लिए सूर्य का जो पराबैंगनी किरणें होती हैं वो क्या होती हैं? हानिकारक होती हैं। और छेद कहां हो चुका है भाई? अंटार्कटिका में हो चुका है। कहां पर? अंटार्कटिका में छेद हो चुका है, जहां से क्या हो रही हैं? पराबैंगनी किरणें जो हैं वो पृथ्वी पर आ रही हैं। नेक्स्ट बढ़ते हैं, रेडियो एक्टिव तत्व हैं। रेडियो एक्टिव तत्व है कौन सा है आपको बताना, एल्यूमिनियम, कैडमियम, यूरेनियम या फिर तांबा। तो रेडियो एक्टिव तत्व की बात कर रहा है तो कौन सा है भाई? Uranium. Right answer option number C हो जाएगा। और जिस किसी का right answer option number C आ रहा है तो क्या करना है भाई? उन लोगों को लाइक शेयर सब्सक्राइब दबाकर ठोकना है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट रखा है अपना भूकंपीय हलचलों के मापने वाले यंत्र को क्या कहते हैं? जो भूकंपीय हलचलें होती हैं उनको मापने वाले यंत्र को क्या कहते हैं आपको बताना है। बैरोमीटर, सिस्मोग्राफ और क्लाइगो क्लाइमोग्राफ या फिर हाइग्रोमीटर। तो राइट आंसर हमारा क्या होगा? फटाफट भी सभी लोगों को आंसर देना है। देखो बात करते हैं बैरोमीटर। बैरोमीटर से क्या करते हैं? वायुमंडल की आर्द्रता मापते हैं, है ना, वायुमंडल की आर्द्रता नापते हैं, वायु आर्द्रता, ठीक है, किससे? बैरोमीटर से। सिस्मोग्राफ से क्या करते हैं? भूकंपीय हलचलों को मापते हैं। इसका राइट आंसर जो होगा ऑप्शन नंबर होगा बी, ठीक है। और उसके बाद करते हैं यहां पर क्लाइमोग्राफ। क्लाइमोग्राफ क्या होगा भाई? क्लाइमोग्राफ, क्लाई, हाँ बोगा क्लाइमोग्राफ, क्लाइमो जो ग्राफ होता है वो क्या करता है, ये आंकड़ों को, जो आंकड़े होते हैं ना, जो आंकड़े होते हैं जो हम ग्राफ पर करते हैं, जो ग्राफ पर आंकड़े करते हैं, उनको यहां पर नापा जाता है इसके जरिए, इसके लिए क्लाइमोग्राफ के द्वारा। और जो हाइग्रोमीटर होता है, इसको सभी को पता है, वायुमंडल की आर्द्रता जो नापते हैं वो किससे, हाइग्रोमीटर से नापते हैं वायुमंडल की आर्द्रता, ठीक है। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यहां पर सभी के सभी ने देख लिए। आगे बढ़ते हैं, कह रहा है पर्यावरण की गुणवत्ता में ह्रास कहलाता है। अगर पर्यावरण की गुणवत्ता हो है, गुणवत्ता है अच्छी है और उसमें अगर ह्रास आ रहा है, कमी आ रही है, तो उसे क्या कहते हैं? पर्यावरण प्रदूषण, पर्यावरण अवनयन या फिर पर्यावरण संरक्षण, इनमें से कोई नहीं। क्या कहेंगे भाई? फटाफट फटाफट करना है, कमेंट करना है फटाफट, ठीक है। उसे क्या कहेंगे? उसे कहेंगे पर्यावरण अवनयन, ठीक है। Right answer option number B रहने वाला, जिस किसी का आंसर ऑप्शन नंबर बी आ रहा है, लाइक शेयर सब्सक्राइब दबाकर ठोको सभी लोग, ठीक है। तो पर्यावरण की गुणवत्ता में ह्रास कहलाता है पर्यावरण अवनयन। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। यहां रखा है सबसे बड़ा वायु प्रदूषक है, सबसे बड़ा वायु प्रदूषक कौन सा है? Carbon monoxide, carbon sulphur dioxide, carbon sulphur dioxide या फिर नाइट्रे नाइट्रोजन या फिर सीसा। तो सबसे बड़ा वायु प्रदूषक कौन सा है ये आपको यहां पर बताना है। तो वो कौन सा होगा? Carbon monoxide. Right answer option number A रहने वाला है। कार्बन मोनोऑक्साइड जो होता है वो सबसे अधिक वायु प्रदूषक होता है। आगे देखते हैं, यहां देखा है उर्वरक मृदा का पीएच होता है। जो उर्वरक मृदा होती है उसका पीएच कितना होता है? अगर साधारण मृदा की बात करते हैं तो कितना होता है? 5.5 होता है। लवणता की बात करते हैं तो 9.5 होता है लवणता मृदा का, लवणीय मृदा का। यहां पूछ रखा है उर्वरक मृदा का पीएच मान कितना होता है, तो उर्वरक मृदा की बात करेंगे तो ये होता है छह से सात, छह से सात पीएच होता है। राइट आंसर ऑप्शन नंबर होगा बी, ठीक है। आगे देखते हैं, यहां देखा है पृथ्वी के वायुमंडल में ओजोन की उपस्थिति, पृथ्वी के वायुमंडल में ओजोन की उपस्थिति प्रकाश संश्लेषण की उच्च दर को रोकती है, पराबैंगनी विकिरण के पृथ्वी के प्रवेश को रोकती है, पृथ्वी में प्रवेश को रोकती है, जैविक तापमान में वृद्धि के लिए उत्तरदायी है, लाभकारी है क्योंकि जेट विमान में यात्रा करने वाले को O2 की पूर्ति करती है। तो यहां पर बताना है आपको पृथ्वी के वायुमंडल में ओजोन की उपस्थिति है, क्या है आपको बताना है। तो अभी आपको बताया था जो ओजोन होती है वो क्या करती है, ये मध्यमंडल में पाई जाती है, पहली बात तो ये सबसे अधिक, और ये क्या करती है, पराबैंगनी विकिरण के पृथ्वी में प्रवेश करने को रोकती है। Right answer option number B रहने वाला है। लाइक शेयर सब्सक्राइब दबाकर ठोकना है सभी के लिए। नेक्स्ट बढ़ते हैं, यहां रखा है मोटर वाहनों द्वारा छोड़ा जाने वाला प्रमुख प्रदूषक है। जो मोटर वाहन है उनके द्वारा छोड़ा जाने वाला प्रमुख प्रदूषक कौन सा है आपको बताना है। Carbon dioxide, carbon monoxide, nitrous oxide या फिर अपना हो जाता है अमोनिया। तो राइट आंसर क्या रहने वाला है? तो इजी है, कौन सा हो जाएगा? कार्बन मोनोऑक्साइड हो जाएगा। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। जो हमारे मोटर वाहन होते हैं उनके द्वारा क्या छोड़ा जाता है प्रदूषण? वो छोड़ा जाता है कार्बन मोनोऑक्साइड। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, कौन सा जल बहुधा जल होता है? तो बहुधा जल कौन सा होता है? बहुधा शुद्ध जल, सॉरी बहुधा शुद्ध जल कौन सा होता है वह आपसे पूछ रखा है यहाँ पर। तालाब, गहरा कुआं, धरातलीय स्रोत या फिर कृत्रिम झल, कृत्रिम झील, सॉरी कृत्रिम झील। तो राइट आंसर हमारा क्या रहने वाला है? तो बात करते हैं कौन सा जल बहुधा शुद्ध होता है, तो वो होता है गहरा कुआं का। किसका? गहरे कुएं का जो पानी होता है वो बिल्कुल शुद्ध होता है। आगे बढ़ते हैं, यहां दे रखा है पीलिया रोग का मुख्य कारक क्या है? पीलिया रोग जो होता है किससे होता है भाई? वायरस, प्रोटोजोअन या फिर बैक्टीरिया या मच्छर। तो राइट आंसर हमारा क्या होगा? पीलिया रोग का मुख्य कारण क्या होता है? तो वो होता है अपना वायरस। पीलिया किससे होगा भाई? वायरस से होता है। आगे बढ़ते हैं, दे रखा है जल तथा भोजन द्वारा फैलने वाला रोग है। जल तथा भोजन द्वारा फैलने वाला रोग कौन सा है? मियादी बुखार, पेचिस, हैजा या फिर उपरोक्त सभी। तो राइट आंसर क्या होगा? तो जल और भोजन द्वारा फैलने वाला रोग मियादी बुखार भी है, पेचिस भी है, हैजा भी है। तो राइट आंसर होगा उपयुक्त सभी हो जाते हैं। ठीक है, ऑप्शन नंबर डी। जो लोगों का आ रहा है उन लोगों का क्या करना है? लाइक शेयर सब्सक्राइब दबाकर ठोकना है। ठीक है, नेक्स्ट बढ़ते हैं। यहां रखा है स्वास्थ्य पर, स्वास्थ्य पर ध्वनि का कौन सा स्तर हानिकारक प्रभाव डालता है? कितनी डेसिबल तक हमें सुन सकते हैं, उससे अधिक अगर सुनेंगे तो हम बहरे हो जाएंगे। वो कौन सा है? 120 डेसिबल से कम, एक सौ, 220 डेसिबल से अधिक, 120 डेसिबल से अधिक या फिर इनमें से कोई नहीं। तो जो राइट आंसर होगा वो आपको बताना है। तो स्वास्थ्य पर पृथ्वी ध्वनि का कौन सा स्तर हानिकारक प्रभाव डालता है? तो वो हो जाता है 120 डेसिबल से अधिक। ठीक है, अगर इससे अधिक की आप ध्वनि सुनोगे तो आप क्या हो जाओगे? बहरे हो जाओगे। नेक्स्ट बढ़ते हैं, ध्वनि प्रदूषण से बढ़ जाता है। ध्वनि प्रदूषण से बढ़ जाता है, क्या बढ़ जाता है? रक्तचाप, सिर दर्द, चिड़चिड़ा चिड़चिड़ापन या फिर उपयुक्त सभी। तो राइट आंसर क्या होगा भाई? उपयुक्त सभी रहने वाला है। रक्तचाप भी बढ़ेगा, सिर दर्द भी होगा, चिड़चिड़ापन भी आपको महसूस रहने वाला है। तो राइट आंसर ऑप्शन नंबर भाई डी हो जाएगा। नेक्स्ट बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन से खेलिएगा। राइट आंसर क्या होगा? देखा है विश्व में अम्ल वर्षा से सर्वाधिक प्रभावित देश है। जो अम्ल वर्षा से सर्वाधिक प्रभावित देश है वो कौन सा है आपको बताना है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन।
चीन, नॉर्वे, जापान, ब्राजील। तो कौन सा बिल्कुल राइट होगा? भाई बरस रहा है तो क्या झील है ना, झील बरसती है तो याद रहेंगे ट्रिक के अनुसार ब्राजील हो जाएगा, ठीक है। ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल राइट रहने वाला है। अम्ल वर्षा में से सर्वाधिक प्रभावित देश कौन सा? ब्राजील। आगे देखिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन रखा है, ग्रीन हाउस प्रभाव निम्नलिखित में से संबंधित है। ग्रीन हाउस इफेक्ट जो है वो निम्नलिखित में से किससे संबंधित है आपको बताना है। घर में हरे पेड़, घास मैदान, भूतापन या फिर देश में हरियाली। तो राइट आंसर क्या होगा? जो ग्रीन हाउस है, ग्रीन हाउस इफेक्ट है, वो निम्नलिखित में से संबंधित है किससे? भूतापन से संबंधित है। Right answer option number C रहने वाला है। नेक्स्ट बढ़ते हैं, यहां देखा है विश्व की हरित ग्रह गैसों में भारत का अधिभाग है। जो विश्व की हरित ग्रह गैस हैं, गैसें हैं, हरित ग्रह गैसें हैं, उनमें भारत का अधिभाग कितना है आपको बताना है। एक प्रतिशत, दो प्रतिशत, तीन प्रतिशत या फिर पांच प्रतिशत। राइट आंसर क्या होगा अभी? तो विश्व की हरित ग्रह गैसों में जो भारत का अधिभार है वो कितना है? एक परसेंट हो जाता है। राइट आंसर ऑप्शन नंबर भाई ए रहने वाला है। नेक्स्ट बढ़ते हैं, यहां देखा है ब्लीचिंग कारक का नाम क्या है। ब्लीचिंग कारक का आपको नाम बताना है कौन सा हो जाता है, क्लोरीन डाइऑक्साइड, डाइऑक्साइड, फ्यूरॉन या फिर बेंजीन। तो राइट आंसर हमारा क्या होगा? फटाफट कमेंट करो, लाइक शेयर सब्सक्राइब दबाकर ठोको भाई। बिल्कुल, तो यहां पर कौन सा राइट होगा? ब्लीचिंग कारक का नाम कौन सा है? क्लोरीन डाइऑक्साइड है। कौन सा है भाई? क्लोरीन डाइऑक्साइड है, ध्यान रखना, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो जाता है। नेक्स्ट बढ़ते हैं, दे रखा है पीसीबी को कहा जाता है। पीसीबी को क्या कहा जाता है आपको बताना है। पहला दे रखा है पैराक्लोरोबेंजीन, पॉलीक्लोरोबेंजीन, पॉलीक्लोरीडेट बाईफिनोइल या हो जाता है अपना फास्फोक्लोरोवाइफिनेल। तो यहां पर बताना है कौन सा बिल्कुल राइट होगा। पीसीबी को कहते हैं, क्या कहते हैं? पीसीबी जो है उसे कहते हैं parachlorobenzene. Right answer option number A रहने वाला है, ठीक है। नेक्स्ट बढ़ते हैं, दे रखा है आगरा का ताजमहल क्षतिग्रस्त हो सकता है किससे? सल्फर डाइऑक्साइड से, क्लोरीन से, हाइड्रोजन से, ऑक्सीजन से। तो आगरा का जो ताजमहल है क्षतिग्रस्त हो सकता है, किससे भी हो सकता है? फटाफट कमेंट करो। बिल्कुल, तो बात करते हैं आगरा का जो ताजमहल है क्षतिग्रस्त हो सकता है किससे? सल्फर डाइऑक्साइड से क्षतिग्रस्त हो सकता है। Right answer option number A हो जाएगा। नेक्स्ट बढ़ते हैं, दे रखा है उच्छिष्ट का आयतन कम करने का त्वरित उपाय है। जो उच्छिष्ट है उसका आयतन कम करने का त्वरित उपाय क्या होता है? कंपोस्टिंग या फिर हो जाता है भस्मीकरण, भूमि भराव या फिर विशुद्धिकरण। राइट आंसर हमारा क्या होगा?
तो बात करते हैं, उच्चिष्ट का आयतन कम करने के लिए त्वरित उपाय कौन सा है? वो हो जाता है भस्मीकरण। कौन सा? भस्मीकरण। Right answer option number B हो जाएगा। नेक्स्ट देखिएगा, नेक्स्ट रखा है बिस्नोसिस। कौन सा? बिस्नोसिस का कारण है, क्या है? Pesticide, H two S O four, P A N या फिर सूक्ष्म पदार्थ। राइट आंसर क्या होगा? तो बात करते हैं बिस्नोसिस का जो कारण है वो क्या है? वो हो जाता है सूक्ष्म पदार्थ। कौन सा? सूक्ष्म पदार्थ। कुछ अजीब क्वेश्चन है, इनको आपको याद करना ही पड़ेगा, ठीक है। नेक्स्ट बढ़ते हैं, और नोट्स चाहिए तो कहां मिलेंगे? नोट्स मिलेंगे आपको W W W paper hacker dot in हमारी साइट है, वहां पर आपको नोट्स मिल जाएंगे। नेक्स्ट बढ़ते हैं, यहां रखा है अपना नाभिकीय ऊर्जा के दोहन का परिमाण होता है। नाभिकीय ऊर्जा के दोहन का जो परिमाण होता है वो क्या होता है? तापीय प्रदूषण, ध्वनि प्रदूषण, जल प्रदूषण, वायु प्रदूषण। कौन सा होगा राइट? तो बात करते हैं नाभिकीय ऊर्जा के दोहन का परिमाण क्या होता है? वायु प्रदूषण होता है भाई, वायु प्रदूषण। राइट आंसर ऑप्शन नंबर हो जाएगा डी। जब नाभिकीय विखंडन होगा तो क्या होगा, या नाभिकीय ऊर्जा का दोहन होगा तो क्या होगा? अरे वायु प्रदूषण ही तो होगा, बिल्कुल। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन रखा है, ओजोन परत रोकती है किसको? रिपीटेड क्वेश्चन, पराबैंगनी किरणों को हटाओ। नेक्स्ट बढ़ते हैं, नेक्स्ट देखा है प्रचलित रूप में जो अपना झील नासी कहते हैं, प्र, प्रचलित रूप से झील नासी किसे कहते हैं ये आपको बताना है। हरित गृह पौधों को, अम्लीय वर्षा को, O3 तथा सीएफसी को, या फिर न्यूक्लियर परीक्षण को। तो प्रचलित रूप से झील नासी किसे कहा जाता है? फटाफट कमेंट करो। प्राकृतिक रूप से झील नासी किसे कहेंगे भाई? अम्लीय वर्षा को कहेंगे, है ना। किसे कहेंगे? अम्लीय वर्षा को कहने हैं। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, यहां रखा है शुद्ध जल होता है। शुद्ध जल कैसा होता है? अम्लीय, ऑक्सीजन रहित, या फिर पूर्णतया उदासीन, या फिर मीठा। तो शुद्ध जल कैसा होगा भाई? प्यारा और मीठा होगा। Right answer option number D होगा। नेक्स्ट बढ़ते हैं, नेक्स्ट देखा है वायुमंडलीय दबाव नापा जाता है। जो वायुमंडलीय दबाव होता है वो किससे नापते हैं? इससे पहले देख रखा है, बताए थे चारों के चारों ऑप्शन। तो जो बैरोमीटर है उससे क्या नापते हैं भाई? वायुमंडल का दबाव मापते हैं। और जो पॉलिनोमीटर है इससे क्या नापते हैं? फटाफट कमेंट करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो। बिल्कुल, जो अपना होता है प्लानिनो, प्लानी, प्लानी होता है, प्लानी, ठीक है, प्लानी नहीं होता है, प्लानी होगा यहां पर। प्लानीमीटर जो होता है, प्लानीमीटर, प्लानीमीटर क्या करता है? ये जो होता है मानचित्र, जो मानचित्र वगैरह होते हैं इनके क्षेत्रफल को नापने के लिए इसका यूज करते हैं। किसका? प्लानीमीटर का। प्लानीमीटर नहीं होता है, प्लानी होगा, ठीक है। प्लानीमीटर जो होता है उसको मानचित्र का जो क्षेत्रफल आते हैं उसके लिए होता है इसका। और जो हाइड्रोमीटर होता है, हाइड्रोमीटर वो क्या होता है ये तो आपको पता ही है, हाइड्रोमीटर है ना, ये घनत्व नापते हैं, जल का घनत्व। और जो बायोमीटर होता है, बायोमीटर से क्या नापते हैं?
अरे बायोमीटर से वायुमंडलीय दबाव नापा जाता है, वो तो बैरोमीटर से हो गया। बायोमीटर, अरे ये कैसे मुझे याद नहीं रहा भाई। हम्म, बायोमीटर, हाइड्रोमीटर, बायोमीटर, हाँ जी बायोमीटर से नापते हैं वायुमंडल की आर्द्रता, ठीक है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। वायुमंडल का दबाव किससे मापेंगे? बैरोमीटर से। और वायुमंडल की आर्द्रता किससे नापेंगे? नहीं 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 नहीं, हाँ ठीक है ठीक है। दबाव किससे मापेंगे? वायुमंडलीय दबाव होगा वो बैरोमीटर, और वायुमंडलीय जो आर्द्रता होगी वो किससे? बायोमीटर, ठीक है भाई। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। यहां देखा है एलपीजी की तुलना में सीएनजी को महत्व देने का कारण क्या है, वो आपको बताना है। अधिक कीमती होना, अधिक हल्का होना, सरल स्थानांतरण होना, या फिर कम प्रदूषणकारी होना। राइट आंसर हमारा क्या होगा? ये क्वेश्चन रिपीट हो चुका है। तो एलपीजी की तुलना में सीएनजी को महत्व देना क्या है? कम प्रदूषणकारी हो जाता है। राइट आंसर डी होगा। नेक्स्ट बढ़ते हैं, बड़े शहरों में प्रदूषण का मुख्य स्रोत है। जो बड़े शहर होते हैं उनमें प्रदूषण का मुख्य स्रोत क्या होता है? घरेलू कचरा, रेडियोधर्मिता, वाहनों में उत्सर्जित धुआं, या फिर कीटनाशक। तो बड़े शहरों में प्रदूषण का मुख्य स्रोत क्या होगा? तो वह हो जाएगा भाई वाहनों में उत्सर्जित धुआं। जो वाहनों से उत्सर्जित धुआं होता है वह यहां पर बिल्कुल राइट रहने वाला है। नेक्स्ट बढ़ते हैं, यहां पर रखा है स्ट्रेटोस्फीयर में पराबैंगनी विकिरण अवशोषित होते हैं ओजोन द्वारा, ऑक्सीजन द्वारा, सल्फर डाइऑक्साइड द्वारा, या फिर ऑर्गन द्वारा। राइट आंसर क्या होगा? तो बात करते हैं स्टेट, स्ट्रेटोस्फीयर में पराबैंगनी विकिरण अवशोषित होते हैं किससे? ये होते हैं ओजोन द्वारा। Right answer option number A रहने वाला है। नेक्स्ट बढ़ो, यहां देखा है भारत में ठंडा रेगिस्तान पाया जाता है। भारत में ठंडा रेगिस्तान पाया जाता है। जो इसका आंसर देगा उसको भाई क्या करना पड़ेगा? लाइक शेयर सब्सक्राइब नहीं करना पड़ेगा। और जो लोग भाई आंसर नहीं देगा इसका उसको क्या करना पड़ेगा? लाइक शेयर सब्सक्राइब दबाकर ठोकना पड़ेगा, है ना। तो बात करते हैं भारत में ठंडा रेगिस्तान पाया जाता है कहां पर? राजस्थान में, लद्दाख में, मणिपुर में, या फिर थार में। तो ठंडा जो रेगिस्तान होता है वो पाया जाता है कहां पे? लद्दाख में। Right answer option number B रहने वाला है। नेक्स्ट बढ़ते हैं, वायु प्रदूषण डैश के द्वारा होता है। जो वायु प्रदूषण है वो किसके द्वारा होता है? सीओ, एसओ टू, या फिर हो जाता है अपना विविक्तो, या फिर ये सभी। राइट आंसर क्या होगा? वायु प्रदूषण डैश के द्वारा होता है। किसके द्वारा होता है?
तो देखो बात करते हैं सीओ की होता है, सल्फर डाइऑक्साइड के होता है, विविध को, और यहाँ पर जो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर हो जाएगा डी, ये सभी के द्वारा होता है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। यहाँ देखा है निम्नलिखित में से कौन वायुमंडलीय प्रदूषक मोटर वाहन द्वारा उत्सर्जित नहीं होता है? मोटर वाहन द्वारा उत्सर्जित नहीं होता है प्रदूषक, वो आपको बताना है। पहला रखा है SO two, sulphur dioxide, hydro hydrocarbon gas या फिर फ्लाई एस या सीओ। तो राइट आंसर क्या होगा? तो बात करते हैं जो फ्लाई एस है वो प्रदूषण नहीं फैलता, ठीक है, यही हमारा बिल्कुल राइट होगा, इसी को ही उत्सर्जित नहीं करेंगे। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन और लास्ट क्वेश्चन। दे रखा है ईपीए निम्न निम्न का संरक्षित रूप है। जो ईपीए है वो किसका संरक्षित रूप है? पर्यावरण संरक्षण अधिनियम, पारिस्थितिक तंत्र संरक्षण अधिनियम, पारिस्थितिकीय परिरक्षण अधिनियम या फिर पर्यावरण परिरक्षण अधिनियम। राइट आंसर हमारा क्या होगा? फटाफट कमेंट करो, शेयर करो, लाइक करो, सब्सक्राइब करो। पर्यावरण संरक्षण अधिनियम है, ठीक है। ईपीए निम्न संक्षिप्त है किससे? ये हो जाएगा पर्यावरण संरक्षण अधिनियम, ठीक है। राइट आंसर ऑप्शन नंबर A होगा। तो यहां पर जो हमारे होते हैं पचास क्वेश्चन हो जाते हैं भाई कंप्लीट। और फटाफट सभी लोगों को क्या करना है, लाइक शेयर सब्सक्राइब दबा कर ठोकना है, ठीक है। तो फ्रेंड्स क्या करना है, लाइक शेयर सब्सक्राइब तो दबा के ठोकना है, बेल आइकन को प्रेस कर देना जो कि नोटिफिकेशन आपके घर पहुंचे। तो फ्रेंड्स जय हिंद, जय भारत।